तो ये आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि मेरे दो तीन स्पोक टूट गए हैं बुलेट 350 के रियर व्हील के। एंड अगर आपको भी अलाइनमेंट कराना है एंड पिछले व्हील का लहर आपका मार रहा है तो आज की इस वीडियो कंप्लीट एंड तक देखना। एंड वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आपको अलाइनमेंट कंपनी से कराना चाहिए या फिर बाहर से कराना चाहिए। तो अगर आप कंपनी से अलाइनमेंट कराते हैं तो वहाँ के मैकेनिक्स आपके रिंच से खाली स्पोक्स को टाइट कर देते हैं काम चलाने के लिए। एंड अगर आप प्रॉपर अलाइनमेंट कराते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप बाहर से अलाइनमेंट कराएँ, क्योंकि आफ्टर मार्केट मैकेनिक्स रिम को बाहर निकाल के पूरा टायर से अच्छे से अलाइन करते हैं। उसके बाद जिस स्पोक में कमी होती है उसे निकाल के हर स्पोक को टाइट करते हैं। तो मैं आपको इसलिए रिकमेंड करूंगा। एंड कंपनी में अगर कॉस्ट देखी जाए तो कंपनी में आपसे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ चार्ज करते हैं दोनों व्हील के लिए, लेकिन अगर आप बाहर से कराएंगे तो आपका थ्री हंड्रेड रुपीज़ में काम हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा कि किस तरीके व्हील को अलाइन करते हैं। एंड मैं आफ्टर मार्केट से अलाइनमेंट करवा रहा हूँ, लेकिन अगर आप अलाइनमेंट नहीं कराते हैं टाइम टू टाइम तो आपको रियर व्हील डैमेज आपका हो सकता है। जैसे कि मेरे बुलेट के दो स्पोक्स टूट गए हैं एंड अगर मैं अभी भी नहीं कराता तो और ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता मेरे रिम पे। इसलिए अगर आपके रियर टायर में कोई भी दिक्कत है तो अलाइनमेंट आपको तुरंत कराना चाहिए आफ्टर मार्केट जाके या फिर कंपनी में। एंड ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा लोगों को फेस करनी पड़ती है जो कि रॉयल एनफील्ड ओन करते हैं, चाहे वो क्लासिक हो या फिर स्टैंडर्ड हो। लेकिन अब तो रॉयल एनफील्ड ने क्लासिक 350 में अलॉय व्हील्स भी दे रही है, लेकिन रॉयल एनफील्ड को स्पोक रिम पे भी सॉल्यूशन ढूंढना चाहिए ताकि कस्टमर को ऐसी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, क्योंकि सक्सेसफुल स्पोक्स ही माने गए हमेशा। जबकि आदमी जो लेह लद्दाख टूर करते हैं या फिर स्पीति राइड करते हैं तो लॉन्ग टूर्स के लिए स्पोक्स ही बेस्ट माने जाते हैं। इसीलिए बड़ी बड़ी कंपनियां टूरिंग बाइक्स में स्पोक्स देती है, ना कि अलॉय व्हील्स देती है। एंड जितने भी गड्ढे हैं एंड ब्रेकर्स हैं उसमें स्पोक्स का इम्पैक्ट अच्छा होता है अलॉय व्हील्स के कंपैरिजन में। एंड ब्रेकर में एंड गड्ढे में गिरने से बाइक में अलाइनमेंट के इश्यूज़ ज़्यादा आते हैं। तो आप इसका पूरा प्रोसेस देखिए। एंड ये अलाइनमेंट अंडर थ्री हंड्रेड रुपीज़ में हो जाता है, जो कि इतना कॉस्टली भी नहीं है। एंड इसको ना कराने का एक और नुकसान है कि आपकी बाइक साइड पुलिंग का इशू जो है आपकी बाइक में देखने को आपको मिलेगा। जब आप हाईवे पर चलाते हैं बाइक तो जब आप हैंडल का पे से हाथ छोड़ेंगे तो आपका बाइक जो है एक तरफ राइट साइड भागने लगेगी। ऐसा इशू भी बहुत सारे लोगों को देखने को आता है एंड मैंने भी ये इशू कभी कभी फेस किया है। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप बाइक हाथ से छोड़ के कभी ना चलाएँ, जो कि लोग नहीं करते हैं, लेकिन कुछ कुछ लोग जो है करते हैं ऐसी चीज़ें, तो उसके लिए अलाइनमेंट कराना भी ज़रूरी है। तो जिस तरीके अंकल इसे मशीन में लगा के टाइट कर रहे हैं, कुछ उसी तरीके से भी आपको आफ्टर मार्केट टाइट करवा लेना है। तो अब बात कर लेते हैं कि कितना टाइम जो है अलाइनमेंट कराने में लगता है। तो thirty to forty five minutes में अलाइनमेंट हो जाएगा, लेकिन आपको उससे ज़्यादा देर लग सकती है अगर कोई और कस्टमर अलाइनमेंट करा रहा होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि वहाँ पे स्पोक व्हील्स और रखे हैं, क्योंकि जो भैया अपनी बाइक पे काम कर रहे हैं उन्हें फोर्टी प्लस एज एक्सपीरियंस है इन सब चीज़ों का कि कैसे ढंग से अलाइनमेंट करते हैं।
तो अब भैया जो है देख सकते हैं आप चेक कर रहे हैं मशीन में लगा के कि अलाइनमेंट जो किया है ढंग से हुआ है कि नहीं, क्योंकि अब जो है अगर लहर मारेगा टायर तो उस हिसाब से वहाँ से वो चेक करते जाएंगे कि किस जगह जो है प्रॉब्लम आ रही है रिम में, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो आप भी कुछ इस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो यही था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको पूरा अलाइनमेंट का प्रोसेस बताया कि कैसे अलाइनमेंट कराते हैं एंड क्या इसके एडवांटेजेस हैं एंड डिसएडवांटेजेस तो कुछ भी नहीं है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि जब मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।